Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 24 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs funda ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, SSC, railway या स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारे PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले हमेशा की तरह आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Name the oldest paramilitary force in India. Bharat में सबसे पुराने अर्धसैनिक बल का नाम बताएं। Assam rifles, border security force यानी कि BSF, Indo Tibetan border police यानी कि ITBP, central reserve police force यानी कि CRPF। तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जाता है कई बार एग्जाम्स में, और इस तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Odisha CM Naveen Patnaik has become the second longest serving chief minister in the country, who holds the record for being the longest serving chief minister in India. पूछ रहे हैं कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक देश में दूसरे सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं। भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड किसके नाम है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है, पवन कुमार चामलिंग। आपको जानना चाहिए उड़ीसा के नवीन पटनायक ये second longest serving chief minister बन गए हैं इंडिया में, और वेस्ट बंगाल के ज्योति बासु ये चीफ मिनिस्टर रहे हैं पहले, ये अब तक second longest serving chief minister थे, तो इनके डेज को सरपास कर दिया है उड़ीसा के नवीन पटनायक को, पटनायक ने। आपको बता दें former Sikkim chief minister, Sikkim के जो पूर्व चीफ मिनिस्टर रहे पवन कुमार चामलिंग, इनके पास ये रिकॉर्ड है कि हमारे देश में लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर हैं। आपको बता दें 12 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे से 27 मई 2019 तक ये सीएम पद पर रहे हैं, यानी कि 24 साल एक सौ छियासठ दिन। पटनायक की यदि हम बात करते हैं, नवीन पटनायक की, तो ये 5 टाइम चीफ मिनिस्टर रहे उड़ीसा के और सबसे पहली बार 5 मार्च 2000 को इन्होंने पद हासिल किया था और 23 साल 138 दिन हो गए हैं इन्हें इस पद पर रहते हुए। जबकि जो वेस्ट बंगाल के ज्योति बासु हैं, ये वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर है 21 जून 1970 से 5 नवंबर साल 2000 तक, यानी कि 23 साल एक सौ सैंतीस दिन। आपको जानना चाहिए जो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक, ये थर्ड लीडर हैं आफ्टर चामलिंग एंड बासु, जो कि किसी स्टेट के चीफ मिनिस्टर रहे हैं 5 कंजिक्यूटिव टाइम्स। और यदि जो चीफ मिनिस्टर हैं ये नवीन पटनायक, इनका जो पॉलिटिकल पार्टी है बीजू जनता दल है, बीजेडी आप सभी जानते हैं। यदि 2024 के इलेक्शंस में बीजेडी जीत जाती है तो Patnaik longest serving chief minister हो जाएंगे इंडिया के। What is the name of South India's first AI news presenter launched by Kannada channel Power TV recently? हाल ही में कन्नड़ चैनल पावर टीवी द्वारा लॉन्च किए गए दक्षिण भारत के पहले एआई समाचार प्रस्तुतकर्ता का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है सौंदर्य। आप सभी जानते हैं कि इंडियन टीवी न्यूज़ इंडस्ट्री में अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस न्यूज़ प्रेजेंटर्स आने शुरू हो गए हैं और इसी सीरीज़ में कन्नड़ चैनल पावर टीवी इसने साउथ इंडिया का first AI news presenter launch किया है और जो मैनेजमेंट है उन्होंने इस एआई प्रेजेंटर का नाम रखा है सौंदर्य। तो ये एक रोबोट एंकर है और न्यूज़ डिलीवर करना भी इसने शुरू कर दिया है। हाल ही हमने देखा था कि उड़ीसा का एक चैनल है ओटीवी, इसने उड़ीसा के फर्स्ट एआई न्यूज़ प्रेजेंटर को लॉन्च किया जिसका नाम लीसा है। Which Formula One driver won the Hungarian GP Grand Prix? किस फार्मूला वन ड्राइवर ने हंगेरियन जीपी जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है लुइस हैमिल्टन। तो काफ़ी दिनों बाद नंबर आया इनका। देखिए Lewis Hamilton Hungarian Grand Prix जीत चुके हैं। इनका नाम है लुइस कार्ल डेविडसन हैमिल्टन। इनको सर की उपाधि दी गई है इसलिए सर लिखा है आगे। तो ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर हैं ये और फार्मूला वन में मर्सिडीज़ के लिए ड्राइव करते हैं। आपको बता दें कई रिकॉर्ड्स इनके पास है फार्मूला वन में। एक तो ये 7 बार वर्ल्ड ड्राइवर्स चैंपियनशिप्स टाइटल जीत चुके हैं जो कि एक अपने आप में रिकॉर्ड है। माइकल शूमाकर के साथ रिकॉर्ड शेयर करते हैं। साथ ही इनके पास किस किस चीज़ के रिकॉर्ड है? For most wins, most pole positions, most podium finishes.
When is the World Brain Day observed globally? विश्व स्तर पर विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है जुलाई ट्वेंटी सेकेंड। आपको जानना चाहिए कि हर साल वर्ल्ड ब्रेन डे ये 22 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है और ब्रेन रिलेटेड जो भी कंडीशंस हैं, किस तरह से इंडिविजुअल को अफेक्ट करती हैं, उसके बारे में ये अवेयरनेस देने का कार्य करता है। आपको जानना चाहिए साल 2023 में इस वर्ल्ड ब्रेन डे का थीम है brain health and disability leave no one behind. साथ ही आपको भी जानना चाहिए 22 जुलाई को ही पाई अप्रोक्सीमेशन डे भी मनाया जाता है, क्योंकि जो पाई की वैल्यू है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन उसको देखते हुए सातवां तो महीना हो गया जुलाई का और 22 क्या हो गई तारीख, इसलिए 22 जुलाई को पाई अप्रोक्सीमेशन डे मनाते हैं। वहीं पाई डे मनाते हैं 14 मार्च को। ये 14 मार्च कैसे आया है? 3.14 जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, है ना, 3.14, उससे आया है 14 मार्च। तो तीसरा तो महीना हो गया मार्च का और 14 हो गई तारीख। तो याद रखिएगा पाई अप्रोक्सीमेशन डे 22 जुलाई, पाई डे 14 मार्च। साथ ही 14 मार्च को ही एल्बर्ट आइंस्टीन का बर्थडे भी होता है। साथ ही 22 जुलाई को ही नेशनल फ्लैग एडॉप्शन डे भी हम भारत में मनाते हैं, क्योंकि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने हमारा जो फ्लैग है, ट्राई कलर है, उसको एडॉप्ट किया था। और ये ऑफिशियल फ्लैग कब बना यूनियन ऑफ इंडिया का? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। आपको बता दें ये फ्लैग स्वराज फ्लैग पर बेस्ड है। स्वराज फ्लैग ये इंडियन नेशनल कांग्रेस का फ्लैग हुआ करता था, जिसको डिज़ाइन किया गया था पिंगली वेंकैया ने। When is the National Broadcasting Day observed? राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है 23 जुलाई। आपको जानना चाहिए कि हर साल भारत में 23 जुलाई को नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे मनाया जाता है। इसी दिन की बात है, यानी कि 23 जुलाई 1927 की, जब फर्स्ट एवर रेडियो ब्रॉडकास्ट हमारे कंट्री में एयर किया गया। कहाँ से? फ्रॉम बॉम्बे स्टेशन। किसके द्वारा? प्राइवेट कंपनी रही इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी, इसके द्वारा। आपको जानना चाहिए 8 जून 1936 को जो हमारा इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस है, इसको नाम दे दिया गया ऑल इंडिया रेडियो। और 1927 से ही जो ये रेडियो है, ये जो न्यूज़ देता आ रहा है। इसका मोटो है बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है मोटो। वहीं आपको जानना चाहिए नेशनल पेरेंट्स डे, ये जुलाई के महीने में जो फोर्थ संडे आता है उस दिन मनाया जाता है, इसलिए 2023 में ये 23 जुलाई को मनाया गया है। 23 जुलाई को नेशनल पेरेंट्स डे मनाया गया।
After completing 32 years of service, which warship was decommissioned from the Indian Navy and handed over to Vietnam? 32 वर्ष की सेवा पूरी करने के बाद किस युद्धपोत को भारतीय सेना से सेवा मुक्त कर वियतनाम को सौंप दिया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है आईएनएस किरपान। आपको जानना चाहिए कि 32 साल की सर्विस देने के बाद जो हमारा लॉन्गेस्ट सर्विंग वारशिप रहा है आईएनएस किरपान, इसको डीकमीशन कर दिया गया है, यानी कि सेवा से मुक्त कर दिया गया है और वियतनाम पीपल्स नेवी वीपीएन इसको सौंप दिया गया है कैमरान वियतनाम में। आपको जानना चाहिए जो सेरेमनी हुई है इसकी अध्यक्षता की है एडमिरल राधाकृष्णन हरिकुमार द्वारा, जो कि चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं इंडियन नेवी। आईएनएस किरपान की अगर हम बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में इसको कमीशन किया गया था और इंडियन नेवी की जो ईस्टर्न फ्लीट है उसका ये इंटीग्रल पार्ट रहा है। पिछले 32 सालों में इसने कई ऑपरेशंस में पार्टिसिपेट किया। Which North African country has recently applied to join the BRICS Bank? हाल ही में किस उत्तरी अफ्रीकी देश ने ब्रिक्स बैंक में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है अल्जीरिया। आपको जानना चाहिए अल्जीरिया जिसकी कैपिटल अल्जीयर्स और करेंसी है अल्जीरियन दिनार, इसने हाल ही में ब्रिक्स ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए अप्लाई किया है। साथ ही एक रिक्वेस्ट भी सबमिट की है कि हम ब्रिक्स बैंक, जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक बोलते हैं एनडीबी, इसका शेयर होल्डर ये बनना चाहता है। आपको बता दें ब्रिक्स ग्रुप में जो कंट्रीज शामिल हैं Brazil, Russia, India, China and South Africa है। वर्ल्ड पॉपुलेशन का 40% इन कंट्रीज़ में आता है, साथ ही ग्लोबल इकोनॉमी का 26% इन कंट्रीज़ द्वारा आता है। ब्रिक्स बैंक या एनडीबी की बात करें, ब्रिक्स नाम नहीं है, इसका ऑफिशियल नाम एनडीबी है, न्यू डेवलपमेंट बैंक। इसका हेडक्वार्टर्स शंघाई चाइना में है। इसका पहला regional office Johannesburg South Africa में ओपन किया गया था। फिर उसके बाद Sao Paulo Brazil, Gift City India और मॉस्को रशिया में भी ओपन किया गया। आपको बता दें ये जो आइडिया था इस ब्रिक्स बैंक को सेटअप करने का, ये इंडिया द्वारा ही दिया गया था फोर्थ ब्रिक्स समिट 2012 में, जो कि दिल्ली में आयोजित की गई थी। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। और 11 मई 2015 को भारत के ही के वी कामत इस बैंक के पहले प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। फिलहाल इस बैंक के प्रेसिडेंट साउथ अफ्रीका की दिल्मा रोसेफ हैं। Which state assembly passed the minimum guaranteed income bill that ensures guaranteed 125 days of employment every year to all households in the state? किस राज्य विधानसभा ने न्यूनतम गारंटी आय विधेयक पारित किया जो राज्य के सभी परिवारों को हर साल 125 दिनों के रोजगार की गारंटी सुनिश्चित करता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है राजस्थान। आपको जानना चाहिए राजस्थान असेंबली ने Rajasthan minimum guaranteed income bill 2023 को पास किया है, जो कि राज्य की एंटायर एडल्ट पॉपुलेशन को मिनिमम वेज और पेंशन गारंटी देता है। आपको बता दें राजस्थान पहला स्टेट बन गया है हमारे इस देश में जिसने इस तरह का एक्ट लाया है जिसमें कि गारंटेड पेंशन दी जा रही है, गारंटेड मिनिमम वेज दिया जा रहा है। इस बिल के अनुसार राज्य में जितनी भी फैमिलीज़ हैं, चाहे वो अर्बन है या फिर रूरल एरियाज़ में आती हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट गारंटी दी जा रही है 125 डेज़ एवरी ईयर और मिनिमम पेंशन दी जा रही है एक हज़ार रुपये की पर मंथ यदि कोई व्यक्ति एज्ड है, डिसेबल्ड है या फिर सिंगल वीमेन है। और महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो पेंशन है ये ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाएगी हर साल, 15% हर साल इंक्रीज़ होती चली जाएगी। Justice Sunita Agarwal has been appointed as the new Chief Justice of which High Court, making her only woman Chief Justice of a High Court in the country. न्यायमूर्ति सुनीता अग्रवाल को किस उच्च न्यायालय का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, जिससे वह देश में किसी उच्च न्यायालय की एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश बन गई हैं? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है गुजरात हाई कोर्ट। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने तेलंगाना, उड़ीसा, गुजरात और केरल ये चार हाई कोर्ट्स में चार जजेस को एलिवेट करने की मंजूरी दी है। इनमें से इलाहाबाद हाई कोर्ट जज जस्टिस सुनीता अग्रवाल ये न्यू चीफ जस्टिस बनी है गुजरात हाई कोर्ट की, और इकलौती वीमेन चीफ जस्टिस हैं भारत में किसी भी हाई कोर्ट की। अभी जितने भी हाई कोर्ट हैं हमारे भारत में उनमें कहीं पर भी महिला चीफ जस्टिस नहीं है, तो अब हो गई हैं ये गुजरात हाई कोर्ट की justice Sunita Agarwal. So president of India Draupadi Murmu ने इनकी अपॉइंटमेंट नोटिफाई की है। देख लेते हैं, जस्टिस आलोक आराधे ये Telangana high court chief justice बनाए गए हैं। जस्टिस सुभाषिस तालापात्रा ये Orissa high court chief justice बनाए गए हैं। Justice Sunita Agarwal Gujarat high court chief justice और जस्टिस आशीष जितेंद्र देसाई ये केरल हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अपॉइंट किए गए हैं। In which archery discipline did Sarita and Rakesh Kumar win India's first ever gold medal in the World Archery Para Championships in Pilsen, Czech Republic? Check गणराज्य के पिल्सन में विश्व तीरंदाजी पैरा चैंपियनशिप में सरिता और राकेश कुमार ने किस तीरंदाजी विधा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है कंपाउंड आर्चरी। देखिए इंडियन कंपाउंड आर्चर्स सरिता और राकेश कुमार, इन्होंने वर्ल्ड आर्चरी पैरा चैंपियनशिप्स जो कि पिल्सन चेक रिपब्लिक में खेली गई, यहाँ पर देश का अब तक का पहला गोल्ड मेडल जीता है। भारत ने कभी गोल्ड मेडल इस चैंपियनशिप में नहीं जीता है, लेकिन अब सरिता और राकेश कुमार ने ये कारनामा करके दिखाया है। वहीं शीतल देवी, इन्होंने कंपाउंड विमेंस इंडिविजुअल में सिल्वर जीता है और जो सरिता हैं इन्होंने सेकंड मेडल जीता जब इन्होंने ज्योति के साथ मिलकर विमेंस टीम का ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
Which bank has partnered with TAFE यानी कि tractors and farm equipment for tractor financing. Tractor वित्त पोषण के लिए किस बैंक ने टैफे ट्रैक्टर और फार्म उपकरण के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन डी है इंडियन बैंक। आपको जानना चाहिए इंडियन बैंक ने टैफे यानी कि ट्रैक्टर्स एंड फार्म इक्विपमेंट इसके साथ पार्टनरशिप की है और ये जो है होली ओन सब्सिडरी है टी एम टी एल की, यानी कि TAFE Motors and Tractors Limited की। तो किस लिए की है ये पार्टनरशिप? ट्रैक्टर फाइनेंसिंग के लिए। तो इस टाइप के थ्रू जो भी फार्मर्स हैं, जो इंडिविजुअल्स हैं, वो ट्रैक्टर लोन्स ले सकते हैं अफोर्डेबल इंटरेस्ट रेट पर इंडियन बैंक से, और जो लोन प्रोसेसिंग है वो बिल्कुल हैसल फ्री रहने वाली है। इंडियन बैंक की बात करते हैं, M D M C O Shantilal Jain है, हेडक्वार्टर्स चेन्नई तमिलनाडु में है और टैगलाइन है your own bank. Which company appointed former CAG Rajiv Mehrishi as a independent director on its board? किस कंपनी ने पूर्व सी ए जी यानी कि controller and auditor general Rajiv Mehrishi को अपने बोर्ड में स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है जियो फाइनेंशियल सर्विसेज। देखिए मुकेश अंबानी की डॉटर ईशा अंबानी और फॉर्मर सी ए जी यानी कि कैग राजीव महर्षि, इन्हें जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड का जो बोर्ड है उसमें डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। अगर स्पेसिफिकली बोलें तो राजीव महर्षि को जो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड है इसमें इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नियुक्त किया है। तो ये कैग रह चुके हैं और होम सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। पाँच साल के लिए इनकी अपॉइंटमेंट की गई है। आपको जानना चाहिए जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है ना, इसने डीमर्ज कर दिया है अपनी जो फाइनेंशियल यूनिट है उसको। पहले इसी में आती थी लेकिन अब इसको डीमर्ज कर दिया है, यानी कि इसको एक अलग एंटिटी बना दिया है। तो इसका नाम है रिलायंस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड। ये पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में ही आती थी लेकिन अब डीमर्ज कर दिया। एक तो मर्ज होता है, दो कंपनीज का मर्ज हो गया, डीमर्ज मतलब उल्टा, दो कंपनी पहले से मर्ज थी, ठीक है, अब उनमें से एक को फिर वापस क्या है अलग एंटिटी बना दिया है। तो इसका नाम है रिलायंस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट लिमिटेड, लेकिन अब इसको रीनेम किया गया है। अब इसका जो नाम है ये है Jio financial services limited, J F S L. तो इस जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड या फिर रिलायंस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट लिमिटेड, इसके इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाए गए हैं Rajiv Mehrishi. Who release the report on Panchayat development index? Panchayat विकास सूचकांक पर रिपोर्ट किसने जारी की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है कपिल मोरेश्वर पाटिल। एक्चुअली ये जुलाई फर्स्ट वीक का क्वेश्चन है। ये मेरी जो लैपटॉप में जो टैब होते हैं नेट में उसमें खुला ही रह गया, फिर मैंने देखा कि ये क्वेश्चन तो रह ही गया, इसलिए अब कवर कर लेते हैं इसको, है ना। तो देखिए पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स रिपोर्ट हाल ही में union minister of state for Panchayati Raj Kapil Moreshwar Patil द्वारा रिलीज़ की गई है। ये localisation of sustainable development goals के बारे में किस दिशा में जाना चाहिए, किस तरह से हमारे कदम होने चाहिए वो बताता है। ये जो पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स है इसमें एक सौ चवालीस लोकल टारगेट्स हैं, पाँच सौ सत्तर लोकल इंडिकेटर्स हैं, छः सौ अठासी डेटा पॉइंट्स हैं और नाइन थीमेटिक एरियाज हैं जो कि localisation of sustainable development goals यानी कि एल एस डी जी से संबंधित हैं। जो नाइन थीम्स हैं इसमें उनको देख लेते हैं। Poverty free and enhanced livelihood in village, healthy village, child friendly child friendly village, water sufficient village, clean and green village, village with self sufficient infrastructure, socially just and socially secured villages, village with good governance and women friendly village. तो ये नाइन थीम है इसके। आपको बता दें इस इंडेक्स को पायलट बेसिस पर अभी लॉन्च किया गया है, है ना, और कहाँ पर? महाराष्ट्र के फोर डिस्ट्रिक्ट्स में, पुणे, सांगली, सतारा और सोलापुर। इस पीडीआई में, इस इंडेक्स में जो पंचायत्स हैं उनको उनके स्कोर के बेसिस पर जो है कैटेगराइज किया गया है चार ग्रेड में। तो एक तो है अंडर फोर्टी परसेंट जिसका स्कोर है उनको ग्रेड डी दिया गया है, जिनका चालीस से साठ परसेंट ग्रेड है उनको सी ग्रेड दिया गया है, जिनका साठ से पिचहत्तर परसेंट है उनको ग्रेड बी दिया गया है, जिनका पिचहत्तर से नब्बे परसेंट है उनका कैटेगरी ए में उन्हें रखा गया है, और जिनका स्कोर नब्बे प्रतिशत से भी ज़्यादा है उनको ए प्लस कैटेगरी में रखा गया है। इस स्टडी में बताया था कि seventy percent of the panchayat in the four district of Maharashtra, जो महाराष्ट्र के चार डिस्ट्रिक्ट हैं इनमें सेवेंटी परसेंट पंचायत कैटेगरी सी में आती हैं, जबकि twenty seven percent category B में आती हैं। एक पॉइंट ये आया है कि fifty three percent of the gram panchayat in the state ये ग्रेड डी कैटेगरी में आती हैं यदि हम वाटर सफिशिएंसी की बात करते हैं, और thirty six percent grade D में आती हैं। थर्टी परसेंट पंचायत ग्रेड बी में आती हैं यदि हम क्लीनलीनेस की बात करें, ग्रीन विलेज की बात करें, और थर्टी थर्टी परसेंट और पंचायत ग्रेड सी में आती हैं यदि हम वीमेन फ्रेंडली बात करें। साथ ही मिनिस्ट्री ने राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान को भी दो हज़ार बाईस तेईस से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक लॉन्च करने की घोषणा की है। Which country honoured the Indian Army contribution in the Second World War by unveiling Y C Yashwant Ghatge Sundial Memorial? किस देश ने V C Yashwant Ghatge sundial memorial का अनावरण करके द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय सेना के योगदान का सम्मान किया है? सही आंसर ऑप्शन ए इटली है। देखिए, इंडियन सोल्जर्स द्वारा इटली की ओर से वर्ल्ड वॉर सेकंड में जो भारतीय सोल्जर्स, भारतीय सैनिकों द्वारा जो पार्टिसिपेट किया गया, तो उसी को सम्मानित किया गया है यहाँ पर इटली के द्वारा। तो जो मोन्टोन का कम्यून है, मोन्टोन जो है एक म्यूनसिपैलिटी कह सकते हैं, कम्यून जो है इटली में म्यूनसिपैलिटी को कहते हैं। तो जो मोन्टोन एक शहर है, टाउन है, तो उसकी म्यूनसिपैलिटी और इटालियन मिलिट्री हिस्टोरियंस, इन लोगों इन दोनों ने मिलकर वाईसी यशवंत घाटगे सनडायल मेमोरियल को लॉन्च किया है इस मोन्टोन टाउन में, जो कि पेरुगिया इटली में है।
और ये एक सम्मान करने का तरीका है उन इंडियन ट्रुप्स को जिन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के तहत इटालियन कैंपेन को लीड किया। और इस सनडायल मेमोरियल के जरिए ये नायक यशवंत गाडगे विक्टोरिया क्रॉस से सम्मानित, जो कि शहीद हो गए थे यहाँ पर फाइट के दौरान अपर टीबर अपर टीबर वैली में, तो उनके सम्मान में ये सनडायल जो है इनोग्रेट किया गया है। तो ये लाइव सनडायल है, यानी कि कार्यरत जो सूर्य घड़ी है वो है। और इस मेमोरियल का मोटो है we all live under the same sun. Who has been appointed as chairman elect of the board of directors of the International Myeloma Foundation IMF? International Myeloma Foundation IMF के निदेशक मंडल के निर्वाचित अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है एस विंसेंट राजकुमार। देखिए जाने माने scientist, clinician and researcher S Vincent Rajkumar, इन्हें इंटरनेशनल माइलोमा फाउंडेशन का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है उसका चेयरमैन इलेक्ट किया गया है। Current chairman Brian G M Durie हैं, तो उनसे टेक ओवर करेंगे कुछ दिनों बाद। अगर हम बात करते हैं इंटरनेशनल माइलोमा फाउंडेशन की स्थापना 1999 में हुई थी। ये फर्स्ट लार्जेस्ट ग्लोबल फाउंडेशन है जो कि मल्टीपल माइलोमा पर फोकस करता है। माइलोमा का मतलब है जो प्लाज्मा सेल सेल का कैंसर होता है उसको बोलते हैं myeloma. Who among the following has become the first woman to lead US Navy? निम्नलिखित में से कौन अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बन गई हैं? सही आंसर ऑप्शन सी है लीसा फ्रेंसेटी। देखिए एडमिरल लीसा फ्रेंसेटी ये फर्स्ट वुमेन बन गई हैं जो कि यूएस नेवी को लीड करेंगी, साथ ही जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ की मेंबर बनाई गई हैं। ये फ़िलहाल यूएस नेवी में vice chief of naval operations हैं और commander of यूएल यूएस naval forces Korea के तौर पर भी कार्य कर चुके हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए यूनाइटेड स्टेट्स नेवी में ये सेकंड वुमेन हैं अब तक की जिन्हें फोर स्टार एडमिरल रैंक दिया गया है। Union Home Minister Amit Shah in New Delhi inaugurated the Aviation Security Control Centre ASCC of which armed force? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने नई दिल्ली में किस सशस्त्र बल के विमानन सुरक्षा नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन सी है CISF। आपको जानना चाहिए Union Home Minister and Minister of Cooperation Amit Shah, इन्होंने महिपालपुर कैंपस न्यू दिल्ली में सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी कि CISF के एविएशन सिक्योरिटी कंट्रोल सेंटर को इनोग्रेट किया है। आपको बता दें ये जो ASCC है, सिक्योरिटी कंट्रोल सेंटर है, ये जो भी CISF के अंडर में 66 सिविल एयरपोर्ट्स जो संचालित हो रहे हैं तो वहाँ पर कोई भी थ्रेड है, सोशल मीडिया चटर है, उस पर मॉनिटर रखेगा।
थोड़ा सा सी I S F के बारे में जान लेते हैं। ये एक national civil aviation protection force है जो कि होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। हमारे देश में जो एक सौ चौंतीस ऑपरेशनल एयरपोर्ट्स हैं उनमें से 66 पैसेंजर एयरपोर्ट्स को ये गार्ड करता है, सुरक्षा देता है। ये इकलौती ऐसी फोर्स है जिसके पास अपनी अलग से फायर विंग है और ये कंपेंसेटरी कॉस्ट फोर्स है। कंपेंसेटरी कॉस्ट फोर्स है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि आपको सी I S F की सिक्योरिटी चाहिए तो आपको ही पे करना पड़ेगा, सरकार पे नहीं करेगी। मान लीजिए कोई स्टेट है, ठीक है, किसी स्टेट को चाहिए सी I S F की तो वो स्टेट पे करेगा। किसी ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए कि हमारे यहाँ सी I S F कार्य करे तो वो ऑर्गेनाइजेशन उसको पे करेगा, ठीक है, सरकार नहीं करेगी। तो इसका मतलब होता है कंपेंसेटरी कॉस्ट फोर्स। तो इस तरह क्वेश्चन सी डी एस या फिर डिफेंस के एग्जाम उनके लिए महत्वपूर्ण बन जाते हैं कि कौन सा फोर्स जो है कंपेंसेटरी कॉस्ट फोर्स है या फिर कौन सा ऐसा फोर्स है जिसके पास अपनी खुद की फायर विंग है। सी I S F हमारे देश में जो बड़ी महत्वपूर्ण इमारतें होती हैं या इंस्टॉलेशंस होते हैं जैसे nuclear installations, space establishments, airports, sea ports, power plants, इन सभी की सुरक्षा का जिम्मा है वो सी I S F के पास होता है। साथ ही government buildings, iconic heritage monuments, साथ ही दिल्ली मेट्रो पर भी आप सी I S F के सिक्योरिटी देखते हैं। सी I S F जो है Z plus, Z X Y इस तरह की सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कराता है। बाकी आपको जानना चाहिए जी डायरेक्टर जनरल सी I S F के हैं शील वर्धन सिंह। आज के assignment questions, previous assignment questions के आंसर हम देखेंगे। Who is the CEO of Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana? Ritesh Chauhan. India share in world food grains market based on export values stands at 7.79% in 2022. The United Nations Security Council holds its first formal discussion on artificial intelligence in which city? New York. Reserve Bank of India has been conducting survey on international trade in banking services since which year? 2006-7. Former Kerala CM Oommen Chandy passed away on July 10th. He was the Chief Minister of Kerala. How many times? Answer is 2. आप में से कई एस्टिमेट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। ये उल्टा हो गया आज ना, ऊपर का टैग यहाँ टुडे असाइनमेंट लिखा गया और यहाँ पर प्रीवियस असाइनमेंट आंसर। कोई नहीं, आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Who is India's eighty second chess grand master? Conch is the election symbol of which party? Which fast bowler made his test debut for India in the second test against West Indies in Trinidad? Just Stop Oil is a non-violent civil resistance group demanding which country's government stop licensing all new oil, gas and coal projects. काफ़ी चर्चा में आप में से कई ने पहली बार सुना होगा just oil, just stop oil, ठीक है। तो ये एक ग्रुप है, उसके बारे में आपको बताना है। विम्बलडन में भी इन्होंने बाधा डाली, कोई मैच चल रहा है उसमें बाधा डाल दे रहे हैं, सड़क पर कोई बस जा रही है उस पर पेंट वगैरह फेंक दे रहे हैं। तो आपको बताना है किस कंट्री में ये चल रहा है।
Which country's cricketer Ayesha Naseem, 18 year, has announced has announced her retirement from international cricket, citing her devotions to Islamic principles. तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। देखिए जो थर्ड क्वेश्चन है ना, स्पोर्ट्स सेक्शन में इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, है ना। ज़्यादातर हमारी जो सोच ऐसी रहती है कि इस तरह की चीज़ें हमारे दिमाग में नहीं आ पाती, हम इग्नोर करके चलते हैं। जो थर्ड क्वेश्चन है ना, हाल ही में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ किस बॉलर ने अपना टेस्ट डेब्यू किया है, फास्ट बॉलर ने, तो इस तरह क्वेश्चन पूछ लेते हैं, इसका आंसर कीजिएगा आप। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप अवश्य बताइएगा। Thank you guys.